सलोनी जी को साधना जी के जैसे राहुल भाई का नाम का टैटू बनवा दो।
बनवाना है टैटू भैया के नाम को?
हाँ।
बनवाना है।
कि उसको बनवाना है तो जल्द से जल्द आपको ब्लॉग देखने के लिए मिलेगा, राहुल के नाम का टैटू बनवाएगी सलोनी। हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल पर। तो सभी को राधे राधे।
राधे राधे।
आप लोग बहुत सारे क्वेश्चन पूछ रहे थे तो मैंने सोचा क्यों ना एक क्यू एन ए वीडियो बनाते हैं। आप लोगों ने जो भी क्वेश्चन पूछे हैं उनके आज हम आंसर देने वाले हैं। सगुन गिल का पहला क्वेश्चन है, अभी भैया सलोनी जी आपकी छोटी बहन जैसी है, इसलिए उनको बोलो कि आपके सामने ऐसे सिर ढक के क्यों रखती हैं, वैसे भी इज्जत तो इंसान के आंखों में और दिल में होती है। पहले तो आप देख ही सकते हो सिर ही ढके हैं, ठीक है, घूंघट नहीं है तो घूंघट नहीं करती है ना मैं करवाता हूँ। इज्जत दिल में और मन में होनी चाहिए। ये है अमित कुमार सौ का, अभी भाई सलोनी जी को साधना जी के जैसे राहुल भाई का नाम का टैटू बनवा दो। भाई मैं तो बनवा दूंगा, लेकिन परमिशन उनकी भी होनी चाहिए, वो बनवाना चाहती है कि नहीं चाहती है, तो उसी से पूछ लेते हैं।
बनवाना है टैटू भैया के नाम को?
हाँ।
तो ठीक है, उसको बनवाना है तो जल्द से जल्द आपको ब्लॉग देखने के लिए मिलेगा, राहुल के नाम का टैटू बनवाएगी सलोनी।
फिर तो मैं ऐसा हमारी जैसे बनवाना है, कैसे बनवाना है?
वहीं देख लेंगे।
वो बोल रही है वहीं डिजाइन देख लेंगे, जैसा भी वो बनवाएगी वहीं जो पसंद आ जाएगा बनवा लेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आदित्य पांडे का, ये बोलते हैं अभी भाई प्रैंक वीडियो क्यों नहीं आ रहे हैं बहुत दिनों से। हंसी मजाक तो होना चाहिए, प्रैंक का मतलब हंसी मजाक ही होता है, लेकिन जब मैं ज्यादा इसमें प्रैंक वगैरह इस पे करने लगा तो मुझे नहीं लग रहा था कि वहां ज्यादा हंसी मजाक हो रहा था, वहां थोड़ा बहुत इसको स्ट्रेस भी हो रहा था, इसलिए मैंने कम कर दिया। ये है फन टू राजीव, भाई आपका ब्लॉग देखने के बाद मुझ में भी एनर्जी आ जाती है। ओ my God,
तो फिर तुम खाना ही नहीं खात का? <laughs> तो मतलब वाह यार, कितने मतलब खर्चा वर्चा बच रहा हो ये खावे पीवे को।
नहीं नहीं नहीं, ये चीज हंसी मजाक के तौर पर बोल रही है वो, but thank you so much, मतलब कि हम लोगों की वीडियो देखने से आपके अंदर एनर्जी आ जाती है। मैं समझ रहा हूँ आप किस तरीके से बोलना चाह रहे हो।
हाँ समझ रहे हैं, हम मजाक कर रहे थे। Thank you भैया।
Thank you so much के मतलब हम लोग किसी के काम तो आ रहा है, हमारी वजह से कोई हंस रहा है, हमारी वजह से कोई किसी को एनर्जी आ जा रही है, मतलब थैंक यू सो मच, ऐसे ही सपोर्ट करते रहो आप लोग। अगला क्वेश्चन है शशि रंजन राज का है, ये कहते हैं भाई एडिट के लिए कौन सा ऐप यूज करते हो? तो मैं एडिट के लिए करता हूँ काइन मास्टर यूज करता हूँ, और मैं आईफोन में काइन मास्टर यूज करता हूँ, और उसकी सब्सक्रिप्शन ले रखी है मैंने एक साल की। नेक्स्ट क्वेश्चन है रूपाली का, कड़ी रेसिपी कब शेयर करोगे? तो ये नहीं से है क्वेश्चन,
अगली बार जब भी कड़ी बनेगी ना, अभी तो अभी बनी थी दो चार दिन पहले ही, तो जब भी कड़ी बनेगी हम पक्का बताएंगे,
ये हमेशा ऐसे ही बोलती है, रहने दो पागल है।
लेकिन इस बार बताएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन रूपाली का ही है, तो जल्दी जल्दी इनके जो भी क्वेश्चन ले लेते हैं। साधना दीदी का एजुकेशन कितना हुआ है, एजुकेशन बताओ अपनी।
मैंने बीए की है।
वेडिंग वीडियो कब शेयर करोगे? तो, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उसको एडिट करके आप लोगों को दिखाऊं। मैं थोड़ा बिजी हूँ इसलिए मैं नहीं करवा पा रहा हूँ, बट जल्द से जल्द जब भी मैं फ्री होता हूँ तो अपनी शादी की वीडियो, जहाँ से हमारी शादी की वीडियो हमें मिली है वहीं से जाके मैं उसको एडिट करवा के और आप लोगों को दिखाऊंगा डेफिनेटली। टेक्निकल उमाशंकर का क्वेश्चन है नेक्स्ट, वो बोलते हैं इनकम कितनी हो जाती है वन मंथ की? यूट्यूब पर पैसा बहुत है, पहले तो मैं ये बताना चाहूंगा आपको, ठीक है। जितनी आप मेहनत करोगे, जितना आप रेगुलर रहोगे यूट्यूब पर, तो आप उतना ही पैसा कमाओगे। और रहा मतलब प्रॉपर बताने का कि मैं कितना कमाता हूँ तो ये यूट्यूब की गाइडलाइंस के खिलाफ है प्रॉपर तरीके से बताना कि मैं कितना कमाता हूँ। हाँ बस इतना है कि आप जितना सोचते हो ना कि हम इतना यूट्यूब पर कमाएँगे, उससे ज़्यादा आप कमाते हो। जब आप यूट्यूब पर सक्सेस होते हो तब। कौशल राज का क्वेश्चन है नेक्स्ट आप दोनों ने कहाँ तक स्टडी की है? क्या साधना ने भागवत गीता पढ़ी है क्योंकि वो कृष्णा भक्त हैं? मैंने किया है बीबीए और साधना ने किया है बीए।
मैंने भगवत गीता तो नहीं पढ़ी है, लेकिन जो भागवत होती है वो कथा सुनी है कि मैंने। कहीं कहीं भी होती है तो मैंने हर बार सुनी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है पंकी झंकू का।
<laughs> सॉरी गाइस सॉरी गाइस जिसका भी नाम हो।
ये लिखा है। पंकी झंकू, देख लो। इनका क्वेश्चन है कि साधना जी, मेरा सवाल है, क्या आप खुद को खुशनसीब मानते हो? आपको अभी भाई जैसा सच्चा और अच्छा पति मिला। ओ my God
अब देखो सच्चे और अच्छे तो कहू के पति नहीं रहते, लेकिन हाँ इतनी है कि ठाकुर जी की कृपा रही है कि तो जो भी होता सब ठाकुर जी की वजह से होता है।
क्या बोला, सच्चे और अच्छे पति तो किसी के नहीं होते?
हाँ।
ऐसे कैसे नहीं होते भाई? भला मैं नहीं हूँ, लेकिन किसी और के पति के बारे में तुम कैसे कह सकते हैं ऐसे?
काय कोई नहीं होता।
चलो, ये नहीं। सब सब पति अच्छे होते हैं, सब पत्नियाँ भी अच्छी होती हैं। ये ये क्वेश्चन है कि अपने आप को खुशनसीब मानते हो कि नहीं मानते हो?
हाँ मानते हैं, सब ठाकुर जी की देन है, हमारा कुछ नहीं है इसमें।
हाँ तो इसका आंसर ये है कि सब ठाकुर जी की वजह से है, ये खुशनसीब भी है और मैं अच्छा भी हूँ, सच्चा भी हूँ। <laughs> तो नेक्स्ट क्वेश्चन है सनी राज का। इनके इकट्ठे चार क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी से लेते हैं। क्या आपकी लव स्टोरी है? यदि है तो साधना भाभी को पता है। अगर हमारी लव स्टोरी होगी तो उसको तो पता ही होगा ना। वैसे हमारी लव स्टोरी नहीं, अरेंज मैरिज है हमारी। और सेकंड मीटअप कब रखोगे? मीटअप जल्द से जल्द रखने वाले हम। थर्ड क्वेश्चन है, मीटअप मतलब कहीं अपन लोग जाएँ वहाँ अपने सारे सब्सक्राइबर लोगों को बुलाएँ, एक अपनी वीडियो में बोल दें कि हम कल यहाँ पे मिलने वाले हैं, जो जो हमसे मिलना चाहता है वहाँ मिलने आ सकता है, ये मीटअप होता है।
मीटअप का होता ही?
थर्ड क्वेश्चन है, आपके पास जमीन कितनी बीघा है? तो बीघा तो मुझे नहीं पता है, तो ये इस क्वेश्चन का आंसर तो पापा से पूछ के देना पड़ेगा मुझे, तो मैं पापा से पूछ के आपको इस क्वेश्चन का आंसर कभी भी अपने ब्लॉग में दे दूंगा। आपने यूट्यूब से अभी तक क्या क्या खरीदा? आईफोन 13 प्रो मैक्स खरीदा है, जुपिटर खरीदी थी, टाटा हैरियर जो मैंने कार खरीदी थी, तो मैंने उसमें भी लगभग लगभग मेरा आधा पैसा उसमें मेरे यूट्यूब का इनकम का ही था। तो एक और क्वेश्चन है पंकी झंकू का, साधना जी हम आपको हमेशा साड़ी और सूट में देखते हैं, एक बार जीन्स टॉप भी पहन कर दिखाओ, ये छोटी सी रिक्वेस्ट है। मैं भी उसको पहनाना चाहता हूँ, बट यहाँ पे ऐसा माहौल नहीं है कि जीन्स टॉप पहनकर ये बाहर निकले, क्योंकि यहाँ का माहौल बहुत ही अलग टाइप का है। इज्जत कपड़ों से नहीं, इज्जत इंसान के व्यवहार से और मन से होता है। को जब भी जो भी पहनना है, मैं इसको मना नहीं करता हूँ, इसको फिलहाल सूट ही पहनना है, ये बोलती मुझे सिर्फ सूट पहनना है, इसका खुद का भी मन नहीं है जीन्स वगैरह पहनने में। ये भी क्वेश्चन पंकी झंकू का ही है, जिस साधना को बड़ी हंसी आ रही है नाम से। तो इनने लिखा है राधे राधे, अभी भाई मेरा सवाल है आप शिमला कब जाओगे? जाना है लेकिन कब जाएंगे ये अभी पता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्राची चौहान कानपुर का, मेरा क्वेश्चन ये है कि आपने पहली बार भैया को कब प्रपोज किया था और भैया ने आपको कब किया था? मतलब कि तुमने मुझे कब प्रपोज किया, मैंने तुम्हें कब प्रपोज?
एंगेजमेंट में।
एंगेजमेंट की बोल रही है। वैसे एंगेजमेंट में कहाँ प्रपोज किया था?
कहाँ करो तो?
हम्म।
आप करो ही हो तो
अरे तेज बोलो ना। मुझे लग रहा है ये प्रपोज का मतलब ही नहीं सही। प्रपोज का मतलब क्या होता?
वो फूल फूल मूल ले तो फूल तो नहीं दो। फूल तो तुमने शादी में दे थे।
<laughs> हे भगवान, तो ये प्रपोज का मतलब ही नहीं समझ पा रही है। ये सोच रही है वो एंगेजमेंट होती है ना, वो सोच रही है। ऐसा प्रपोज करना नहीं हुआ क्योंकि हमारी अरेंज मैरिज हुई थी, शादी हो गई, अब प्रपोज प्रपोज करना तो नहीं हुआ एक बार। लेकिन हमने, मैंने इस पर प्रैंक किया था, तो उस प्रैंक में मैंने जरूर इसको प्रपोज किया था। तो
तुम जो सब काटो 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 जो पूरो कह दो तुम तुम जो हमारी कथा सब काट दो ना यार, के समझ नहीं रही के जो वो बस तुम तुझे कह दो अरेंज मैरिज है।
चुप हो जा, वो कट ही जाएगी, वो तो कट ही जाएगी, वो तो कट ही जाएगी, वो कटेगा ही, वो कटेगा।
हम हम कहीं दे रहे ना कि अरेंज मैरिज है हमारे।
अब मैंने बोल तो दिया है पागल,
तो हम हमसे पूछो ना, हमारा क्वेश्चन है, हमें हमें नहीं बोलना जो, जो सब।
वो तुम्हारा मेरा दोनों का क्वेश्चन है कि
हाँ तो हम हम बता रहे हैं, फिर से पूछो।
हाँ बताओ,
तो प्रपोज तो नहीं किया क्योंकि हमारी अरेंज मैरिज थी।
इतने से बोलने लल फटाका ही हो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है सेजल का। ये पूछते हैं अगर भाभी जी के सामने भगवान जी आ जाएं और बोलें कोई भी एक चीज मांगो तो भाभी जी आप क्या मांगोगी? भैया आप भी अपना बताना। सलोनी से भी पूछते हैं, ये तीनों से ही पूछते हैं। तो बताओ अगर भगवान आ जाए बोले एक चीज मांग लो तो क्या मांगोगे?
हम तो सबका कल्याण चाहेंगे और जो जो हमसे जुड़ा है हम सबको चाहेंगे भगवान इस दुनिया में आना जाना बंद कर दो, अपने लोग अपने चरणों का वास दे दो।
हम तो यही चाहते हैं कि हमारा पूरा परिवार बहुत खुश रहे और हम भी बहुत अच्छे से रहें और सब सब लोग ऐसे ही रहें खुशी।
तो मैं ये चाहूंगा भगवान से एक चीज वो कि भगवान मुझे इतनी पावर दे दो कि जो भी मेरे आंखों के सामने गलत होता है और जो मुझे लगता है कि ये हमारे देश में इस दुनिया में जो चीज़ गलत हो रही है तो उसको मैं सुधार सकूं। मुझे इतना पावर मिल जाए कि मैं खुद से जो भी मुझे गलत दिख रहा है मैं उसको सही कर सकूं। वैसे तो मैं कोशिश कर लेता हूं बहुत सी जगहों पे जहां मुझे लगता है गलत है मैं वहां उस चीज़ को सही करता हूं, लेकिन मेरे कहने का मतलब समझो कि बड़े लेवल पर कोई चीज़ गलत हो रही है तो उसको सही करने की मुझे पावर मिल जाए। प्यारी भाभी जी, क्या आपने कभी सोचा था कि आपकी शादी इतने अच्छे स्मार्ट हैंडसम और गुड लुकिंग लड़के से हो जाएगी?
हाँ सोचा था,
<laughs>
हमें भरोसा था पूरे, हमें पूरा भरोसा था अपने ठाकुर जी पे कि हमारे साथ कुछ गलत नहीं होगा, सब अच्छी अच्छा होगा।
तो तुम मानते हो मैं स्मार्ट हैंडसम और गुड लुकिंग हूँ?
हाँ बढ़िया, बस थोड़ा सा पेट निकल है और बाकी हर चीज होशियार भी हो, हर चीज में देखने में भी अच्छे।
कैमरे के सामने बोल रही है। भैया आप भाभी जी के लिए किचन में फैन क्यों नहीं लगवा रहे, उन्हें कितनी तकलीफ होती है? भाई एक्चुअली मैं लगवाने ही वाला था, बट बारिश इतनी होने लगी कि अब गर्मी चली गई है, अब ठंडा मौसम है। साधना से पूछ लो, ये रात को सोती है तो ये कंबल ओढ़ के सोती है। अब यहाँ का मौसम बहुत अच्छा हो गया है, तो मैं सोच रहा हूँ अभी लगवाऊँ या नहीं लगवाऊँ, मैं अभी कंफ्यूज हो रहा हूँ।
तो अगर देखता हूँ अगर गर्मी पड़ती है तो तुरंत लगवा दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पीयूष का। पहला सवाल, साधना भाभी के चैनल पर वीडियो क्यों नहीं आ रही है? दूसरा सवाल साधना भाभी से ही है, बताइए आप हमसे कौन सा रिश्ता रखना चाहती हैं क्योंकि हम आपके एमपी से ही हैं। तीसरा सवाल, अभी से आपका घर झांसी सिटी से कितना किलोमीटर दूर है? चौथा सवाल, आप यूट्यूब के अलावा और कौन कौन सा ऐप चलाते हो? यूट्यूब के अलावा मैं इंस्टाग्राम थोड़ा बहुत यूज करता हूँ, फेसबुक भी थोड़ा बहुत यूज करता हूँ, व्हाट्सअप ज्यादा यूज करता हूँ और शेयर चैट पर भी मैं अपनी यूट्यूब की ही वीडियो अपलोड करता हूँ। तो बस यही सब मैं यूज करता हूँ।
हमारा यहाँ से कितना कितना किलोमीटर है? सत्तर।
पैंसठ किलोमीटर शॉर्ट रास्ता पड़ती है इसके घर पे जाने के लिए, और अगर अच्छे रास्ता से जाना है हाईवे वाले से तो सत्तर पड़ जाता है इसका घर साधना का।
और रही बात हमारे चैनल की वीडियो की, तो हम हाँ हम पूजा जैसे रखते हैं ठाकुर जी को वैसे ही करते हैं, लेकिन बस हमें वीडियो का टाइम नहीं मिल पा रहा डालने का।
एक्चुअली मैं बताता हूँ कि हमारे तीन चैनल और भी हैं तो मैं उन पे भी काम नहीं कर पा रहा हूँ। तो मैं चाहता हूँ कि मैं और साधना दोनों मिलकर हम सिर्फ और सिर्फ ब्लॉग पर फोकस करें, क्योंकि एक चैनल ये एक चैनल वो, यहाँ वहाँ दिमाग लगेगा तो एक जगह फोकस नहीं हो पाएगा। इसलिए मैं चाहता हूँ कि हम ब्लॉग पर ही फोकस करें, यहीं आपको ज़्यादा से ज़्यादा एंटरटेन करें।
तो जैसे कि हमारे आसपास जैसे हो गए तो भैया का है, और अगर और छोटे से हो गए जैसे एक रणवीर और जो सबसे हैं तो भतीजे।
आप इनके एमपी से हो, आप कहीं से भी हो, जो इससे छोटा है वो इसका छोटा भाई है, जो इससे बड़ा है वो इनका बड़ा भाई है, और ज्यादा बड़े हैं तो चाचा हो गए, बड़े पापा हो गए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है चंद्र सिंह जी का, साधना जी आपके पूजा पाठ का आशीर्वाद है जो अभी जी के जैसा हस्बैंड मिला। वाह क्या बात है, बड़े मतलब मेरी तारीफ बहुत लोग कर रहे हैं, क्या पता नहीं क्यों कर रहे हैं।
हाँ तो ये सही बात है ना, जो जो भी हुआ आप अच्छे मिले, अच्छा परिवार मिला, और जो भी सब है ठाकुर जी की वजह से ही है।
हम्म। प्रियंका शर्मा भैया आपको भाभी ज्यादा समझती हैं, आप भाभी से ज्यादा उन्हें समझ लेते हैं, मतलब बिना कुछ बोले मन की बात। और आप दोनों एक दूसरे के मोटिवेटर हो या नहीं? दोनों एक दूसरे को अप डाउन जैसे सिचुएशन में मोटिवेट करते हो या सेल्फ हो? मैं इसको बहुत अच्छे से समझता हूँ, ये भी मुझे बहुत अच्छे से समझती है।
हाँ तो ये भी हमें बहुत अच्छे से समझते हैं और हम भी इन्हें बहुत अच्छे से समझते हैं। जिसे जिसकी जरूरत होती है तो वो उसका साथ देता है, उसको मोटिवेट करता है।
हाँ हम लोग एक दूसरे को मोटिवेट करते हैं और थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा करते हैं। किसी भी सिचुएशन में होते हैं, अगर मैं किसी चीज़ को लेकर परेशान हूँ तो ये मुझे समझाती है, और ये समझाती है तो उस चीज़ को मैं समझता हूँ। ये अगर परेशान होती है, किसी चीज़ को लेकर सोचती है, मैं इसको समझाता हूँ तो ये थोड़ी देर में समझती है, समझती है लेकिन थोड़ी देर में समझती है। तो हम एक दूसरे को काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट भी करते हैं और एक दूसरे को समझते भी हैं और एक दूसरे को हर सिचुएशन में साथ भी देते हैं। तो गाइज क्वेश्चन तो काफ़ी ज़्यादा थे, लेकिन अभी मैंने पिक सिर्फ इतने ही क्वेश्चन किए क्योंकि फिर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती।
तो कभी और देखेंगे क्यू एन ए वीडियो बनाते रहेंगे, जब क्वेश्चन इकट्ठे हो जाएंगे तो फिर वीडियो बना देंगे।
अगर झांसी में कहीं, मुझे दूर का तो पता नहीं है, दूर तो काफी जगह होते हैं ठाकुर जी तैयार, तो मुझे अपने ठाकुर जी को परमानेंट तैयार करवाने हैं। अगर झांसी में कोई करता हो या किसी को पता हो तो बता देना।
तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी, प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और चैनल बनाए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं कल नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहो, अपनी फैमिली का ख्याल रखो, सभी को राधे राधे।
सभी को राधे राधे। वही डिजाइन देख लो।
अरे नहीं तो उसको बोलने दो ना, उसका खुद का क्या आंसर है, उसका मन में क्या चल रहा वो तो बताएगी कि ऐसा ही क्या अलग।
तो वही तो। हम्म, ठीक है।
I try to let go of all of the nonsense that you.